हाँ बड़े भया बहुत दिनों बात दिख रहे हो क्या बात है यार तुम यह घड़ी-घड़ी गाया वह जाते हो यार तुमसे डेली वीडियो डालने की नहीं बनती और आज पांच फरवरी हो गई है जन्वरी का फूल मांट अर्निंग वीडियो कितार है अरे हाँ बड़े इसलिए वीडियो डाल नहीं रहाता हूं अभी इसलिए नहीं डाल रहा हूं किसले 8 दिन से पत्ती किसी और को देना हम ने देखा तुमारे वीडियो में तुम्हें दो दो फोन चलाते हुए तुमारा एक हेलमेट पे लगा रहता और एक से तुम आईडी चलाते हो अरे को बताने वाला हूं मैंने पूरे महीने काम करकी कितना कमाया मैंने कितने का पेट्रोल चलाया ऑइक सर्विसिंग पैंल् univers लगया मुझ्य एक बीन कंफिक लें he और डेली इंसेंटिव कितना मिला और मेरा एक्सपीरियंस रहा ओवर एक महीने का उसका पूरा निचोर इस वीडियो में देने वाला हूं आपको तो यार बताने से पहले मैं आपको कुछ बाते हैं जो बताना जरूरी समझता हूं क्यों क्यों कि क्या कहीं लोग मुझे मिलते होगी मेरा परसनल एक्सपीरियंस रहेगा मैंने खुद काम किया एक महीने तो उसका पूरा निचोर इस वीडियो में मिलेगा आपको तो यार आप काम कोई सा भी करो कुछ ना कुछ प्रॉबलम हर काम में होती है कोई भी काम पर्फेक्ट नहीं होता है तो इसमें भी थोड मेरी पैनल्टी मेरी लगी 83 रूपीज की जो मेरी पहले हफते में लग गई थी और वो क्यों लगी थी वो सिर्फ इसलिए लगी थी क्योंकि मैंने अपना जो डिवाइस है वो चेंज कर लिया था मतलब कि यार मेरा जो प्राइमरी फोन था ना मैंने उसमें आइडी लॉग तो यहार जो मेरी 3-78 रूपीज की जो पैनल्टी थी ना भाई साब यह मेरी इसलिए लगी थी क्यों क्योंकि मैं मैंने और इंस्टामार्ट का और था मैंने डिलेवर किया मैं डिलेवर मार्क करें बीना नीचे उतर गया क्यों क्योंकि यार उसक्शे बचके 55 मिनिट हो रह तो वह उसमें बच जाएगा क्यों क्योंकि कंपरी अक्सर साथ बच के साथ बचने में अगर थोड़े बहुत टाइम बच रहा है तो वह कोई लॉंग डिस्टेंट और फसा देती है तो मैंने जस्ट उन 75 रुपीज के लालत में मैंने और डिलेवर मार्क नहीं किया और मैं न देते हो से उसके इसको लाके इंस्का मार्त पर देना होगए तो युससाब मैं फिर से गया서 के पास तो कस्टमर ने क्या किया पूरे पार्सल कपड़् खोल के एटा ठीक घऐ करड़ान ना इच्थे कर दिया मैं फिर से इंस्टामाट पे लेके गया तो इन्हों ने साफ मना कर दिया कि यह हम नहीं रख सकते अगर यह आपको फिर से कस्टमर को देना होगा तो भाइसाब मैं कस्टमर के पास गया तो कस्टमर ने साफ मना कर दिया कि नहीं भई यह मेरा है नहीं मैं यूजी नहीं करती ह कि मैंने कुछ फ्रॉड किया और और कैंसल कराने के लिए और वो मेरी पैनल्टी झाल देंगे है वी पैनल्टी लगा देंगे तो उन्होंने कहा कि मेरी कोई गलती नहीं यह सब आपकी गलती है और रूड ली दरवाजा बन कर लिया and she was female so I couldn't do anything और मेल होता तो भी मैं क्या ही कर लेता तो आइडी बन करी सावाल लिया घर आ गया और उसके बाद दो दिन मैंने चुट्टी रखी रिकावर करने के लिए बट हाँ वह एक वर्स्ट एक्सपीरियंस ऑफ लाइफ था तो यह यह पैनल्टी जो है ना यह बहुत परेशान करती और कस्टमर्स भी ऐसे ही करते मतलब परसो मेरे साथ एक और बार ऐसा हो गया कि कस्टमर ने क्या किया ओर्डर ले लिया मैंने ओर डिलिवरी भी मार्क कर दिया टाइम पे किया सब कुछ अब मैं आईडी बन करके घर आ गया मेरे पास फोन आता है कस्टमर केर का कि आपने आ जाएगा यह तो हम ऐसा बोल देंगे कि राइडर ने तो हमें दिया ही नहीं राइडर फ्रोड कर रहा है तो हां भाई साब यह कुछ प्रॉब्लम से हैं जो हमें फीस करना पड़ती है बाकि रात को बारा बज़े बाद तो बहुत केसे मिल रहे हैं और में पहले एक बार ज सेफ नहीं रहता है तो हां यह कुछ प्रॉब्लम से जिनसे सावधान रहना जरूरी है और अगर कस्टमर या रेश्वरेंट ओनर आप से रूडली बात भी कर रहा है ना तो भी आप कुछ नहीं कह सकते क्यों क्योंकि अगर आपकी कंप्लेंड कर दीना कस्टमर या इस तो यह चीज मैं भी एक्सपीरेंस कर चुका हूं तो हां यार यह कुछ बाते हैं जिनके बारे में आपको सावधान रहना जरूरी है और रात को अगर काम करते हो आप तो फिर तो सावधान रहना जरूरी ही है बहुत होगी बाते अब चलो सीधा आपको ले चलता हूं पर बीकि CRN पर आप में दिखाता हूं और लॉग इन हिस्टी आपके और मेरे फšeन की स्क्री और इसमें दिखाने माला हूं न vast दिखाने वाला हूं 7 जन्वरी से लेकिे र्योरित कि यह पहले का दिखार भब दबैले तो मैं उसका screenshot लगा दूँआँ मेरे पास पास screening सब्सक्राइब तर्फटे को साथे दस घंटे काम किया संडे का उपर इसके बाद यह हो गया फॉर्थ वीक इसने पूरा पूरा वीक लॉग इन दिया और यह प्रीबिएस वीक इसमें पूरा लॉग इन नहीं दिया क्योंकि इसी में लगी थी वह पैनल्टी और जिसकी चुट्टी रख लीना तो आपको यह ओर्डर देता नहीं है ठीक से तो फिर ठीक से काम भी नहीं होता तो काम में मन भी नहीं लगता इसी वज़े से लॉग इन जो यहां पर बिगडी होई है बाकी संडे को मैंने प्रॉपर लॉग इन दिया ता साथ घंटे का उसके बाद इस वीक यह तो फैबरेरी का है लेकिन इसमें भी बहुत चुटियां हो गई है तो हाँ यह राप जैनवरी के पहले वीक का लॉग इन इसमें सेकंड और थर्ड जैन को चुट्टी रखी है मैंने क्यों क्यूंकि मैं 25 अरिक से लगातार काम ही कर रहा था और मैं 10-12 घंटे कर रहा था तो मैंने 2 चुट्टी रख ली थी हलाकि वह हफता भी इतना मैने काम नहीं किया मैंने मतल aan वीक जो पूरा करते ना वह पूरा नहीं किया की लॉग इन अब मैं आपको बताता हूँ earnings इस यह है पहले वीक की earnings जो मैंने 2nd Gen से 8 Gen का बताया था 2nd Gen को मैंने इतना काम नहीं किया बाकी login मैंने इसमें कम दिया तो इसमें मेरे को weekly incentive भी नहीं मिला है अब आते हैं इस महिने के best week पे जिसमें मैंने 6 दिन प्रॉपर लॉग इन दिती जिसमें मेरे को weekly incentive भी मिला तो इसमें पहले दिन की earnings आप देख सकते हो और सब में 9 घंटे से उपर की ड्यूटी अभाई क्योंकि अगर 9 घंटे से कम काम किया तो weekly incentive नहीं मिलेगा और कहीं-कहीं आप देख सकते हो 9 घंटे में जो earning हुई यह वो 10 घंटे में भी नहीं हुई यह देखो यह आप देख सकते हो इसमें मैंने almost 11 घंटे काम किया है बट 8-7 की और यह संडे को 22 का काम नहीं हुआ था यह जो है इसमें weekly incentive भी जुड़ा हुआ है weekly incentive 800 मिला है daily incentive 125 और पेट्रोल डेली पेट्रोल का तेरा हुट है तो यह सब इसका breakout इदर दे रखा यह राइदर incentive order earnings Sunday को इती 8-4 की और यह इदर बोनस भी दे रखा है क्योंकि संडे को extra रहते हैं तो यह यह था best week जिसमें total earnings इतनी हुई थी यहां पे पूरा दे रखा है इसके बाद भाई साब दूसरा week start हुआ मतलब तीसरा जो था और 17-22 जैन तक इसमें इसमें भी मैंने एक चुटी रखी थी और पूरा week भरा है इसमें भी weekly incentive मिला है किसी ब्रेकडाउन दे रखा है संडे का 800 इसमें भी incentive 800 ही है और daily incentive को मिला के 880 हो गया वो ठीक है यह एक तरह से कहा जाए तो यह original earnings है स्विगी की क्योंकि जो पिछले week का मैंने बताया उसमें ना बोनस इस भी जूरे हो है बहुत सारे बोनस काई के भाई साब तो क्या है ना January वो जो week था ना उसमें ठंड बहुत पड़ रही थी और riders की कमी थी तो इन्होंने क्या किया riders को लालस दिया कि भाई साब हम एक्स् सब्सक्रा दे रहे हैं तुम काम करो तो ऐसे में earnings increase हो गई यह second week था अब इसके बाद आते हैं एक और week दूसरे week पर तो यह week है 23 जैन से 29 जैन का और भाई साब हफता विगड़ना क्या होता है वो मैं इसमें बताऊंगा आपको मैंने Friday को ID बीच में बंद कर दी थी किसी कार हफते की चुटी अलाउड होती ना वो भी रख सकते तो मैंने Friday को कर दिया तो इससे मेरा हफता बिगड़ गया अब हफता बिगड़ गया तो क्या होता है उससे weekly incentive नहीं मिलता तो भाई फिर login भी बिगड़ जाता है Friday को Friday को मैंने 6 घंटे की दी तो हफता बिगड़ ही गया तो फिर Saturday को इसने मेरे को orders भी नहीं ठीक से तो मैं ID बन करके घर आ गया चार घंटे में सिर्फ 176 का काम हुआ उसके बाद Sunday को मैंने मन मारके किया काम तो इसने orders भी दे दिये बाकि इस अवते सिर्फ 31 रोपे की earnings हुई साफीर आता है यह 31st जैन जिस दिन मेरी 378 की penalty लगी हलाकि यह 31st को मैंने जो penalty वाला काम हुआता न यह हाँ यह 130 का काम हुआ इस दिन हुआता इस दिन लगी थी यह जो cancel लिखा हुआ आ रहा है न इस पे हुआता जो भी हुआता यह इंस्टामाट का order था तो तीस तारीक को order cancel हुआ और 31st को इन्होंने मेरी penalty लगा दी सो गाइस total earnings हुई है बीस हजार एक सुच्छा उदा की पेट्रोल लगा है जिसमें 4000 का बाइक सर्विसिंग में मान रहा हूं 1000 रुपे की हलाकि मैं तो 5000 का पूरा इंजिन का वर्क करवाया था बट नॉर्मल अगर वर्क करवा र खर्चा में 1000 मान रहा हूं तो मैं उसको मोटा मोटा हजार मान रहा हूं तो यह टोटल मिला के कितना हुगा माइनस ही नहीं किया तो भाइस आप टोटल हो रहे है 14114 अगर मैं उसमें से 6000 का खर्चा काड़ दू तो और सर्विसिंग का यार हर 5-6 महीने में आपको हो सकता है एंजिन खुलवाना पड़ जाए हला कि डिपेंड करता है आप बाइक कैसे चलाते हो आपकी वाइक क्या है कैसे करते हो आप अगर आप अच्छे से करते हो तो आप तान लंबा चोड़ा खर्चा नहीं करवाना होगा लेकिन यार बाइक मेरी दो साल से चली रही थी तो उस की आवरेज आराम से तो मेरा 4000 कहीं लगा अब डिपेंड करता है आपकी वाइक कितना एवरेज देती है क्योंकि यार वाइक ना रोज कम से कम अगर फुल टाइम जॉब कर रहे हो 9 घंटे की तो कम से कम 130 किलोमेटर तो चलेगी चलेगी लब 100 से उपर तो जाना ही जाना है 120 130, 140 इतना तो चलेगी ही चलेगी और इसमें मेरा पेट्रोल 210 का डलवाता था हमें और उसी में मेरा काम हो जाया कर दो था तो मेरी वाइक का अच्छा है तो यह एक चोटा सा वीडियो बनाने के लिए मुझे पूरे महीने काम करना पड़ा है तो एक लाइक तो कर देना यह इसके लिए हलाकि मैं कभी कहता नहीं हो लाइक वाइक कर देना अगर अच्छा लगा हो तो अधर्वाइस यह चोईस फिर होती है मुलाकात अगले वीड